किसी को भी उसके कद का गुमा न था वो आसमा था मगर सर जुकाए बैठा था ये शेर बिलकुल मौजू है रफी साहब की परसनालिटी पर रफी साहब महान कलाकार अजीम फनकार तो थे लेकिन साथ साथ अजीम शक्सियत थे ग्रेट परसनालिटी ग्रेट यूमन बिंग ये कॉम्बिनेशन बहुत कम देखने को मिलेगा आपको और जो लोग आपसे ये कहते हैं न कि अच्छा कलाकार बनने के लिए अच्छा इंसान होना जरूरी है ये हो जाए तो बहुत अच्छा है लेकिन ये जरूरी नहीं है दोनों अलग अलग डिपार्टमेंट हैं ये दोनों का कॉम्बिनेशन अच्छा कलाकार अच्छा इंसान रेर कॉम्बिनेशन है और ये रेर कॉम्बिनेशन मुहमद रफी में पाया जाता है मेरे जान पहचान के एक producer है उनके फादर जब पहली बार producer बने तो रफी सहाब उनके गाने की recording के लिए आए पंजाबी आदमी उन्होंने रफी सहाब के गाने के बाद पाँच हजार एक रुपया उनको नजराना रखा तब तक रफी सहाब को पता लग गया था कि ये इस producer की पहली फिल्म है जो पहली बार direct भी कर रहे है पंजाबी बंदा उन्होंने फर्स्ट टाइम उस director producer से कहा तो अड़ी पहली picture है मैं एक रुपया रख लेने हैं मतलब मैं एक रुपया रख देता हूँ पांच अजार रुपय मेरी तरफ से फिल्म प्रेडक्शन में लगा दो ये फैक्ट मैं आपको बता रहा हूँ फैक्ट बात बता रहा हूँ लपी ने भी लक्षमी कांथ पहरेलाल ने जब रफी साहब से पहला गीत गवाया तो बहुत डरते डरते उन्होंने रफी साहब के हाथ में एक हजार रुपय रखे यहाँ पर भी रफी साहब को मालम था ये दोनों नए लड़के हैं नियू कमर्स नए जवान हैं बहुत अच्छा संगीत देते हैं रिकॉर्डिंग के बाद जब एक हजार रुपय इस गाने के लिए मिले तो एक हजार रुपय में एक एक रुपय के दो नोट और एड करके 501 पांच सु एक रुपया हतेली खुलवाई और लक्ष्मी कांत की हतेली पर और प्यारे लाल की हतेली पर ग्रेट महम्मद रफी ने आशीरवाद दुआएं देते हुए दोनों नौजवानों की अतीली पे पांच सो एक रुपे की इसी दुआएं दी ये महम्मद रफी, क्या तारीफ करूं महम्मद रफी की जिसके लिए गाते थे पूरा डूब के गाते थे और आप ताज्यूप करेंगे वो गीत आपको ऐसा लगेगा कि पारसमणी का वो गीत नहीं था उस फिल्म का नाम था चहला बाबू चहला बाबू के लिए रिकार्ड किया गया था 92.7 बिग एफम पर आप सुन रहे हैं सुहाना सफर विथ अनुक पूर